नमस्कार, सारी सुरों का ये है मिलन इस सीरीज के आज के एपिसोड के हमारी दोनों दिगच संगीतकार शास्त्रिय संगीत से बहुत प्रेरित थे और इन दोनों संगीतकारों ने शास्तिरे संगीत और फिल्म म्यूसिक को मिलवाने का बहुत अच्छा प्रयास किया था इस एपिसोड की शुरुवात हम करते हैं एक बहुरुपिक अलाकार के साथ जो एक गायक, एक परकशनिस्ट यानि तबला, धोलक और पखावज बजाते थे और नृत्य यानि कथक में भी निपुन थे और सबसे बड़ी बात, उस्ताद बड़े गुला मलीखा सहब उनके बारे में सुर्का बिच्छू, तान सेंग या संगीत शास्त्री के लिके पुकारते थे हम बात कर रहे हैं सुजंगर राजस्थान में जन्द में श्री जमाल सेंग जी के बारे में लता जी ने उनके पास बहुत सारे गाने गाए हैं लेकिन आज मैं जिस गाने को आपके सामने पेश करती हूँ वो है 1951 के फिल्म शोखिया से जो काफी पॉपिलर हुआ था यमन कल्यान पुराधारित इस गाने को सुनिये सुपना बन साजन आए सुपना बन साजन आए हम देख देख मुस्गा आए इनना भर आए शर्मा आए सुपना बन साजन आए सुपना बन साजन आए उसी दोरान एक और संगीतकार भी थे जो शास्त्रे संगीत से प्रेरित थे और अलाउदीन खासाप के साथ वो उनके पास सरोच सीखा था होने और आल इंडिया रेडियो पर एसराज इंस्रूमेंट आपको पता ही होगा वो भी बजाते थे और उसंगीतकार का नाम है आली रे रोकाना कोई करने दो मुझको मन मानी आज मेरे घर आये वो प्रेतम जिनके ले सब नगरे छानी आज कोई बंधन ना भाए आज है खुल खेलन की ठानी जी हां हम बात कर रही है 14 जुलाई 1917 में जन में रोशन लाल नागराथ जी के बारे में जिने हम सभी रोशन जी के नाम से जानते हैं ऐसा भी कहा जा सकता है कि फिल्म इंडस्ट्री और फिल्म म्यूजिक में इनका खुद का एक घराना है जिसे हम रोशन घराना भी कह सकते हैं इनके बेटे राजिश रोशन एक परख्यात संगीतकार है और राकिश रोशन जी और रितिक रोशन जी के फिल्मों में गानों को बहुत महत्वदिया जाता है अभी जिस गानी को आपने सुना है वो है फिल्म चित्रलेखा से और लता जी के पसंदिदा गानों में से एक है इसके बोल लिखे हैं साहिर लुध्यानवी जी ने और सबसे बड़ी बात इस गानी में रोशन जी ने एक पारमपारिक बंदिश को भी जोड़ा है और वो बंदिश है एक और बंदिश को भी उन्होंने काफी पॉपिलर किया था और वो है फिल्म मलहार से गर जत बरसत भी जत आई लो तुमरे मिलन को अपने प्रेम पिहर वास लोगर वाला गाई गर जत बरसत भी जत आई लो गर जत और ठीक वैसे ही एक और सेमी क्लासिकल जॉणर को भी उन्होंने बहुत पॉपिलर किया था और उस जॉणर का नाम है गजल लता जी का गाया हुआ शायद सबसे पहला गजल अन्होनी फिल्म से है इस दिल की हालत क्या कहिए जो शाद भी है ना शाद भी है या फिर मम्ता फिल्म से इस गाने को रहते थे कभी जिल के दिल में और बहु बेगम के इस गाने को कौन फुल पाया है दुनिया करे सवाल तो हम क्या जवाब दे है तुमको नहो ख्याल तो हम क्या जवाब दे है दुनिया करे सवाल और अब जिस गाने को मैं आपके सामने पेश करती हूँ वो ही लताची का एक पसंदीता गाना है और वो है फिल्म ताज महल से जुर्मि उल्फत पी हमें लोग सजा देते हैं कैसे नादाली शुलू को हवा देते हैं कैसे नादाली हम से दिवाने कहीं तरके वफा करते हैं हम से दिवाने कहीं तरके वफा करते हैं जान जाए कि रहे बात निभा देते हैं जान जाए आप दालत की तराजू में दिलों को तौले हम महबत से महबत का सिला देते हैं हम महबत से हमने दिल दे भिदिया रहे दे वफाले भिलिया हमने दिल के भिदिया रहे दे वफाले भिलिया आप अब शाक से दे दे जो सजा देते हैं जुर में उल्फत पी हमें लोग सजा देते हैं कल फिर एक बार हम और एक एपिसोड के साथ मिलेंगे हम फिर एक बार रोशन जी के दूसरे गानों के बारे में बात करेंगे तो देखतना न भूलियेगा कल के एपिसोड को ठीक रात 9 बजे इसी चैनल पर